हेलो फ्रेंड्स, जय भोलेनाथ। कैसे हैं आप सब? आई विश आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे और स्वस्थ होंगे। So friends, welcome again to my channel Navita creation. और आज मैं आप लोगों के साथ अपना lunch to dinner routine share करूंगी। हाफ डे रूटीन लेकर आई हूँ और आज मैं आप लोगों के साथ एक कमाल की टिप शेयर करूँगी जिससे आप एक ही वक्त में सेम इंग्रेडिएंट से कम टाइम में दो से तीन सब्जी बना सकते हैं। बहुत ही औसम सी ये ट्रिक है और जब मुझे दो तीन चीज़ें लगभग सेम फ्लेवर की बनाने होती हैं ना, तो मैं इस ट्रिक का यूज़ करती हूँ और ये बहुत यूज़फुल होती है मेरे लिए। तो चलिए फ़िलहाल तो यहाँ पर ना लंच का टाइम होने वाला है, तो मैं उसी के लिए थोड़ी सी प्री प्रिपरेशन कर ले रही हूँ। ग्यारह बजे का, सवा ग्यारह का ये टाइम है, तो यहाँ पर ले रही हूँ मैं प्याज और टमाटर मैं चॉप कर ले रही हूँ फटाफट से तड़के के लिए। साथ में लहसुन भी इसी में काट लूँगी प्याज के साथ में। और उधर को मैंने तोरी काट के रखी है, थोड़ी सी ही तोरी है मेरे पास, तीन से चार तोरी थी, इन्हीं को मैं कट कर ले रही हूँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ दाल चावल सब्जी। तो देखिए कुकिंग की थोड़ी सी प्री प्रिपरेशन मैंने कर ली है, लाइक चॉपिंग वगैरह करके रख दी है, दाल को भिगा के रख दिया है। तो दाल को भी बीस से पच्चीस मिनट में भीगने दूंगी। तब तक मैं आ गई थी यहाँ पे, मैंने मशीन लगाई हुई है और एक दो कपड़े जो वाइट हैं, लाइक मेरे बच्चे की यूनिफॉर्म की वाइट शर्ट है, बनियान वगैरह, इनको मैं हाथ से धुल दूंगी। तो तब तक मेरे जो ये वाला काम भी हो जाएगा। सो उन सबको करने के बाद में अगेन मैं आ गई थी अपनी kitchen में आगे का काम करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने ली है कढ़ाई, उसमें डाला थोड़ा सा वेजिटेबल ऑयल, हींग, जीरा और उसमें डाल दी है प्याज। तो देखिए प्याज हमारी होने लगी है, बहुत ज़्यादा एकदम से ब्राउन नहीं करना है। जब वो हल्की सी लाइट लाइट ही पिंक होने लगे ना, तो सेम पॉइंट पे मैंने ऐड कर दिए हैं इसमें ढेर सारे टमाटर और साथ में मैं इसमें अपने मसाले ऐड कर दूंगी, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्च पाउडर, थोड़ा सा मैं डालूंगी इसमें सॉल्ट और थोड़े से मैं डालूंगी इसमें गरम मसाला और चाट मसाला। तो सभी मसालों के साथ में मैं इसको कवर करके एक मिनट के लिए छोड़ दूंगी लो फ्लेम पे, ताकि हमारे जो टमाटर है ना फटाफट से सॉफ्ट हो जाएंगे। और उसके बाद इसको चलाते हुए अच्छे से हमारे जो एक मसाला मिक्स हो जाएगा तैयार। तो जब मुझे दो से तीन चीज़ें बनानी होती हैं सेम फ्लेवर की, तो मैं क्या करती हूँ, मसाला मिक्स जो है ना वो भूनने का जो काम है एक साथ कर लेती हूँ। तो ज़्यादा टमाटर प्याज लेके एक मसाला मिक्स तैयार कर लिया, फिर उसको अलग-अलग चीज़ों में डिवाइड कर लिया।
और तो इस तरह से जो हमारा तड़का है वो सेम टाइम पे तैयार हो जाता है। देखिए आप तड़का तैयार करने में ना, टमाटर प्याज को भूनने में, मसाला तैयार करने में कम से कम छः से सात मिनट तो जाती ही जाती हैं अगर अच्छे से हम मसाला तैयार करें। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो मसाला है वो अच्छे से तैयार हो गया है, ऑयल होने लगा है सेपरेट। तो मैंने क्या करना है, ये मैंने दो चीज़ों का मसाला एक साथ में तैयार किया है। तो मेरा इस तरह से टाइम और एनर्जी दोनों चीज़ बच जाती हैं। अब मैं इसको डिवाइड कर लूँगी, थोड़ा सा मैं डाल दूँगी कुकर में और कढ़ाई में मैं थोड़ा सा बचा लूँगी। कढ़ाई में मैंने थोड़ा ही मसाला बचाया है क्योंकि मेरी जो तोरी है वो थोड़ी सी तोरी है, तीन से चार तोरी थी, तो उसमें उतना एनफ होगा। तो अब उस मसाले मिक्स में मैं अच्छे से तोरी को भी भून लूँगी एक से डेढ़ मिनट के लिए और उसमें हल्का सा दो तीन चम्मच पानी ऐड करूँगी और उसको छोड़ दूँगी, क्योंकि तोरी तो मतलब अपना ही मॉइस्चर होता है, वो उसी में कुक हो जाती है, लेकिन मेरे को थोड़ी सी लिक्विड ही चाहिए, तो इसलिए मैं उसमें तीन से चार चम्मच पानी एडिशनल डालने वाली हूँ। और इधर जो हमने कुकर में मसाला ले लिया है थोड़ा सा, तो भुना भुना मसाला है ना, तो हमारा देखिए टाइम बच गया और गैस की भी बचत हो गई। और इसमें डाल दी मैंने अपनी भीगी हुई दाल। तो मैं यहाँ पर आज बना रही हूँ अरहर की दाल, तुअर दाल। तो इसको मैं भून के ही बना लेती हूँ, कभी कभी मैं पहले बॉयल कर लेती हूँ फिर भून लेती हूँ। सो इस मसाले में अपनी दाल को अच्छे से भून लेंगे, एडजस्ट करेंगे नमक मिर्च वगैरह और थोड़ा सा पानी डालेंगे और स्टीम करने के लिए इसको छोड़ देंगे। तो इस तरह से हो जाती है। और अगर आपको पहले भून के बनानी पसंद नहीं है तो आप दाल को अलग से नमक के साथ में बॉईल कर लें और फिर इस मसाला मिक्स में उसको अच्छे से तड़का लगा दें। तो हम दो से तीन सब्जियों का जो मसाला एक से एक साथ तैयार कर सकते हैं टमाटर प्याज वाला, और फिर उसको डिवाइड कर करके उसमें सब्जियां भून के बना सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छी ट्रिक है और मैं इसको यूज़ करती हूँ जब भी कोई गैदरिंग होती है या मुझे तीन से चार चीज़ें बनानी होती हैं, और मेरे लिए ये बहुत काम करती है। It's really work for me. So चलिए देखिए यहाँ पर दाल भी मेरी अच्छे से भुन गई है, इसमें मैंने पानी डाल दिया है और थोड़ा सा नमक वगैरह एडजस्ट कर दिया है। मैं इसको छोड़ दूँगी स्टीम दिलाने के लिए। उधर सब्जी में भी मेरा तड़का लग चुका है और अब साइड को मैं चावल साफ़ करूँगी और उसको भी भिगा के रख दूँगी पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो देखिए जिस टाइम पे हमारा कुकिंग प्रोसेस चल रहा होता है ना, तो काउंटर टॉप पे काफ़ी चीज़ें फैल जाती हैं, काफ़ी मैस हो जाता है, तो उसको साथ के साथ डिक्लेटर करते जाएं। हार्डली आपके तीन से चार मिनट इसमें जाएंगे, लेकिन बाद के लिए आपका काम बहुत इजी हो जाता है अगर साथ के साथ इस चीज़ को कर दिया जाए। तो जो थोड़े बहुत बर्तन हुए थे लाइक तड़का प्लेट और जिस चीज़ में सब्ज़ी धुली है, दाल धुली है, वो सब चीज़ें उनको मैं साथ के साथ धो के रख दूँगी और अपनी kitchen टॉवल से हाथ के हाथ जो भी है काउंटर टॉप को उसको मैं कर दूँगी क्लीन। तो बाद के लिए बहुत ज़्यादा मैस नहीं होगा मेरा यहाँ पे।
तो सब्ज़ी हमारी बन गई है, उधर को मैंने चावल भी चढ़ा दिए हैं बनने के लिए। आजकल मैं खुले चावल बना रही हूँ, जिसका मांड उतर जाता है तो उसको रख दिया है। और इधर ना साइड में मैंने कूलर में लगा दिया है पाइप। पानी थोड़ा कम था तो तब तक पानी भी भर जाएगा। तो जब तक हमारे चावल बनेंगे या हमारी दाल सब्ज़ी बन रही है, तब तक हम जो छोटे मोटे काम हैं, कुछ सामान फैला हुआ है तो उसको समेट सकते हैं, उस उस टाइम को यूटिलाइज़ कर सकते हैं, क्योंकि अपना जो कुकिंग वाला प्रोसेस है वो तो चलता रहेगा, उसमें जितना टाइम जाएगा वो जाएगा। सो देखिए यहाँ पे मैंने कूलर को फिल कर दिया है, बाहर की साइड में हल्का सा सेट करके आ गई हूँ और मीन जो हमारे चावल हैं वो अच्छे से बन गए हैं। यहाँ पर मैं इसका जो भी एक्स्ट्रा मांड होगा, स्टार्च होगा, वो निकाल दूँगी। और खुला खुला चावल काफ़ी अच्छा बनता है। हमारा बनकर तैयार है सब्जी, दाल, चावल। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इंजॉय करते हैं अपना happy healthy lunch. Friends welcome again, good evening. और टाइम हो गया है साढ़े चार, पाँच का ये टाइम है। और मैं आज मुझे चाय बनानी पड़ रही है, मैंने चाय रख दी यहाँ पे बनने के लिए, क्योंकि ना नींबू ख़त्म हो गए हैं तो नींबू पानी में बना नहीं सकती। वैसे मैंने इस टाइम ना चाय अवॉइड कर रखी थी। और ये पर क्या हुआ? थक गया। थक गया। तो ये मतलब उछल कूद करता रहता है, हर टाइम पसीने में रहेगा। नहीं, मैं चाय ला रही हूँ, ठीक है? आज तो थोड़ी थोड़ी चाय ही पीनी पड़ेगी, नींबू है ही नहीं, क्या करें। चल बन गई चाय, बस छान ले रही हूँ मैं इसको। यहाँ पे ना बच्चों की चाय में मैं दूध मिला दूंगी, थोड़ा ठंडी भी हो जाएगी और सही भी रहेगा दूध मिक्स करके।
इवनिंग।
तो आदत है ना, मतलब साढ़े चार से पाँच के बीच में कुछ ना कुछ चाहिए ही होता है। तो नॉर्मली मैं क्या करती हूँ, नींबू पानी बना रही हूँ आजकल, लेकिन नींबू मेरे ख़त्म हो गए, मार्केट जाना हुआ नहीं, तो बस आज मैंने चाय बना ली, बच्चों को मैंने दूध मिक्स करके दे दिया।
फ्रिज को बंद कर दे बेटा। चलो।
तो और उसके बाद मैं आ गई थी ऊपर छत पे। देखिए कई दिन से ना ऊपर छत पे ना मैंने झाड़ू नहीं लगाई थी और यहाँ पे इतनी धूल मिट्टी इकट्ठी हो गई थी, हवा चल रही है ना तो काफ़ी डस्ट आ रही है। और मेरे को कम से कम छः सात दिन हो गए हैं छत पे झाड़ू लगाए हुए। और आज आप देख रहे हैं ना जो कॉर्नर्स में है ना कितनी डस्ट इकट्ठी हो रखी है, इतना बीच छत पे, सारी छत पे इतनी नहीं दिखाई देती जितनी गमलों के आसपास और कोनों में निकलती है एकदम से। सो चलिए मैंने सोचा आज मैं ये भी लगा देती हूँ। हालांकि गर्मी तो बहुत ज़्यादा हो रही है और गर्मी के कारण ही ऐसा हो रहा है कि सर्दियों में तो क्या मैं हर दूसरे तीसरे दिन जैसे ऊपर आते हैं ना धूप में बैठने के लिए, तो मैं लगा देती हूँ एक या दो दिन छोड़ के, पर गर्मियों में ऐसे ही रह जाता है। सुबह से इतनी चिलचिलाती धूप निकलती है ना बहुत ज़्यादा वाली। और यहाँ पर बेटा भी आ गया था साथ में ऊपर, तो मैंने उसको बोला, मैंने कहा चल तू प्लांट्स में पानी डाल दे और मैं ना फटाफट से पूरे उसमें झाड़ू निकाल देती हूँ, तो दोनों काम साथ के साथ हो जाएंगे।
और हमारे ना जस्ट पीछे मतलब साइड में कंस्ट्रक्शन का काम चला हुआ है तो यहाँ पे पीछे देखिए काम हो रहा है ना तो ऊपर से ना थोड़ा सा जैसे कि सीमेंट या रेत वगैरह गिर ही जाता है इस वाली साइड को तो वो भी यहाँ पे काफ़ी हो रहा था और फिर वो जम जाता है तो उसको साफ़ करना ज़रूरी है, क्योंकि हमारा जो पानी का निकासी वाला है ना, वो भी इधर की साइड को ही है पाइप। तो चलिए बस मैं लगा दे रही हूँ और पूरी छत पे ना मैंने दो जगह इकट्ठा कर लिया है। लाइक मैंने आधी छत का उधर को इकट्ठा कर दिया और आधी छत का मैंने यहाँ को कर लिया है और बस इसको उठा के मैं डाल दूँगी। तो ये काम भी होना था, हो गया, लेकिन इस टाइम तक ना बहुत हालत ख़राब हो गई, इतनी गर्मी लग रही है ना, एक पत्ता नहीं हिल रहा है हवा का मतलब बहुत ही ज़्यादा गर्मी है, बिल्कुल सड़ी हुई गर्मी बोलते हैं ना जिसको, <laughs> ऐसी वाली गर्मी हो रही है। बारिश की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बस बारिश हो जाए तो फिर थोड़ी राहत मिले। और पता है क्या, मैं दुपट्टा नहीं लेके गई तो कवर नहीं किया ना खुद को, इतनी डस्ट उड़ रही थी वो सारे हाथों पैरों पे, स्पेशली बालों पे बैठ गई। तो बस आके नीचे बाल वाल मैंने झाड़े, हाथ पैर अच्छे से वॉश किए और उसके बाद यहाँ पे आ गई हूँ मैं kitchen में। दिया उधर लगा दिया है, संध्या का टाइम हो गया था तो बेटे ने लगा दिया है। और यहाँ पर ना आज ना दिन के ही मतलब दाल रखी है, सब्जी रखी है और सुबह के टाइम में टिफ़िन के लिए मैंने लौकी बनाई थी, दिन में तोरी और दाल बनाई थी, तो थोड़ा थोड़ा सब रखा हुआ है। तो मैंने बेटे को बोला तो वो बोला कि मम्मी मैं तो थोड़े से दाल चावल खाऊंगा और एक रोटी खाऊंगा सब्जी के साथ में। तो बस चावल भी आज थोड़े से ज़्यादा बन गए थे, वो भी रखे हैं। तो मैंने दाल गर्म कर ली है, चावल गर्म कर लिए हैं और बस मुश्किल से चार या पाँच मैंने चपाती बनानी है आज। दो चपाती बड़े बेटे को दे दूँगी, एक इसको दे दूँगी, एक मैं ले लूँगी और एक डॉगी को डाल दूँगी। तो बस मैं पाँच चपाती बनाऊँगी। तो यही हमारा आज का डिनर हो जाने वाला है। तो बस मैं यहाँ पे बनाती जा रही हूँ और साथ के साथ मैं देती जा रही हूँ दोनों बच्चों को गर्मा। और इधर साइड में दूध भी मैंने रख दिया है पकने के लिए। तो बस सारा काम इस टाइम का जो खाने का है वो भी हो ही गया है ऑलमोस्ट।
कौन सी तोरी? हम्म बस।
तो बच्चों का खाना तो हो गया है, बस मैं भी खा लूँगी। इधर मैंने बाउल में जितनी भी सब्जी थी सारी पलटा ली है, इसी के साथ मैं एक चपाती खा लूँगी। और मैं काउंटर टॉप को ना पहले साफ़ कर दे रही हूँ, सारे बर्तन मैं डाल दूँगी सिंक में और यहाँ पे मैं कपड़े से साफ़ कर दूँगी। और उसके बाद पहले खाना खाऊँगी, बर्तन करूँगी मैं बाद में। दूध भी देखिए साइड को पक गया है, तो मेरा सारा काम इस टाइम का सेट है। अब मैं जाती हूँ अपना करती हूँ खाना इंजॉय। और तोरी ना मैंने ढीली कर ली थी, बाद में हल्का सा पानी डाल के मुझे रोटी भिगा के खाना बहुत अच्छा लगता है तोरी के साथ में। सो चलिए, और अभी मैं अगर टाइम की बात करूँ तो फ्रेंड्स लगभग सवा दस, साढ़े दस का ये टाइम हो गया था, काफ़ी लेट हो गया था। एक्चुअली मैंने आठ बजे तक खाना खाया, फिर एक दो कॉल आ गई, फिर एक दो जगह कॉल मैंने कर लिया, तो आधा घंटा उसी में निकल गया। साढ़े आठ से नौ बजे तक मैं एक सीरियल देखती हूँ, मैंने वो देखा, फिर टीवी वगैरह बंद करके ना नौ बजे मैं बैठ बैठ गई अपने बेटे को लेके पढ़ाने के लिए। तो होता है ना, अभी छोटा है ना तो उसके साथ में बैठना पड़ता है, अकेले अगर छोड़ दें तो फिर नहीं होता है बच्चों का, वो लेके तो बैठे रहते हैं लेकिन याद नहीं कर पाते हैं। तो बस उसको मैं बैठी एक घंटा पढ़ाया उसको, दस बजे फिर वो बेड पे चले गए, उनको दूध वूध दे दिया दोनों बच्चों को, उन्होंने पी के वो लेट गए हैं। अभी सोए तो नहीं है बट मतलब जैसे होता है ना आलस आलस सा, तो वो लेटे हुए हैं और मैं आ गई थी फटाफट से अपना kitchen में आगे का काम करने के लिए। और उधर साइड को मैंने कुकर में रखे हैं आलू बॉईल करने के लिए। तो वो मैंने रखे हैं सुबह के लिए। एक्चुअली ना सुबह के लिए कोई सब्ज़ी नहीं है तो मैं आलू बॉईल कर दे रही हूँ। सुबह मैं उससे पूछ लूँगी कि वो क्या खाएगा, आलू के पराठे लाइक कचौड़ी बन सकती हैं, आलू के पराठे बन सकते हैं या फिर नॉर्मल आलू की पिट्ठी पराठे, जैसे भी वो बोलेगा वैसे हो जाएगा। फ़िलहाल मैंने उनको उबाल के रख देना, इधर को मैंने बर्तन वर्तन साफ़ कर दिए हैं, दोबारा से अपना एक बार kitchen टॉवल से काउंटर टॉप को क्लीन कर दिया है और मेरा सारा काम हो गया है सेट। और मैं भी बस अभी इस टाइम पे एक गिलास दूध ले ले रही हूँ गुड़ के साथ में एंड डन। और यहाँ पर ना मुझे आज थोड़ा सा पानी इसका गिराना पड़ा मतलब लगभग इस पर था, एक डेढ़ जग पानी था तो मेरे बड़े बेटे ने ना इसमें हाथ डाल दिया था खोल के। तो फिर ऐसे मन नहीं होता ना, फिर मैंने जितना पानी था उसको गिरा दिया, इसको धुल दिया एक बार और अब मैं इसको फिल करके रख दूँगी। और ओवरनाइट अच्छे से ठंडा हो जाएगा हमारा जो पानी है मटके का। और ये ना कच्ची मिट्टी का घड़ा है, इसमें बहुत अच्छे से ठंडा हो जाता है पानी। सो बस मैं यहाँ पे रख दूँगी। तो इस टाइम काम करते करते मैं सवा दस बजे आई थी और लगभग अब ग्यारह बजने वाले हैं, लगभग पौने ग्यारह ग्यारह बजने वाले हैं। तो लेकिन काम मेरा सेट हो गया है। लास्ट में मैंने घड़ा भी भर दिया है और इधर कूलर कूलर में भी पानी लगा दिया है। थोड़ा मुझे कम लग रहा था तो बस पूरी रात वो चल जाएगा, अच्छे से उसको भर दूँगी। सो सारा काम मेरा सेट है। अब जाऊँगी मैं भी बेड पे। तो फ्रेंड्स वीडियो को भी मैं यहीं पे क्लोज़ करती हूँ। मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट रूटीन में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए and please keep watching, keep support, keep sharing. Thank you so much and bye bye. अपना प्यार ऐसे ही बनाए रखिएगा। Good night. Thank.